मासिक धर्म के दोरान कौन से कार्य नहीं करने चाहिए। दोस्तों एक बार माता लक्ष्मी और भगवान विश्णु क्षीर सागर में शेशनाग की शया पर विश्राम कर रहे होते हैं, तभी देवी लक्ष्मी भगवान विश्णु से पूछती है। हे प्रभु आज मेरे मन में एक शंका उत्पन हो रही है। केवल आप ही मेरी इस शंका का समाधान कर सकते हैं। भगवान विश्णु कहते हैं, ए प्रिय तुम्हारे मन में जो भी शंका हो निसंकोच होकर पूछो मैं तुम्हारी सभी शंकाओं का समाधान अवश्य करूंगा देवी लक्ष्मी कहती है, हे प्रभु के श्राप के कारण स्त्रियों को मासिक धर्म की पीडा सहन करनी पड़ती है, मेरा दूसरा प्रश्न यह है, प्रभु एक रजस्वलास्त्री को कौन से कार्य नहीं करने चाहिए, जिससे उन्हें पाप लगता है भगवान विश्नु कहते हैं, हे देवी आज तुमने मानव जाती के कल्यान के लिए बहुत ही उत्तम प्रश्न किया है, तुम्हारे इन सभी प्रश्नों का उत्तर देव शर्मा की इस प्राचीन कठा से प्राप्थ हो जाएगा, इस महान कठा का श्रवन करने मात्र से ही समस देवी लक्षमी कहती है है प्रभु यह देव शर्मा कौन थे। देव शर्मा को समस्थ शास्त्रों और वेदों का ज्यान था। वह परम बुद्धिमान गुनवान तथा धर्म कार्य में ततपर रहता था। सभी वर्नों के लोग उन्हें बड़ा सम्मान देते थे। वे प्रतिदिन यज्यदान धर्म तथा संध्या उपासना किया करते थे। वे पशु पुत्र बंधु बान्धव तथा धन संपत्ती से संपन्न थे। देव शर्मा की पत्नी का नाम भागना था। वह भी अत्यंत चरित्रवान गुन्वान तथा पतिवर्ता धर्म का पालन करने वाली स्त्री थी फिर एक दिन देव शर्मा ने अपने घर पर सत्यनारायन की पूजा रखी और सभी ब्राहमनों को स्वयन जाकर निमंत्रन दिया नगर में निवास करने वाले समस्त मनुश्यों को उसने पूजा के लिए तथा भोजन के लिए बुलाया फिर पूजा के दिन समस्त ब्राहमन उसके घर पर पधारे देव शर्मा ने सभी ब्राहमनों का विधिपूर्वक पूजन किया और उनका आदर सतकार किया फिर उसने सभी ब्राहमनों को घर के अंदर बुलाया और सुन्दर आसन देकर उन्हें बिठाकर मिष्टान भोजन करा ब्राह्मनों को भोजन कराने के बाद उसने भगवान का स्मरण करते हुए सभी को वस्त्र आदी का दान करके विदा किया वे सभी ब्राह्मन देव शर्मा को। उसके घर के सामने एक कुतिया और बैल बात कर रहे थे उस ब्राह्मन ने उस कुतिया और बैल की पूरी बात सुनी तो उसे बड़ा आश्चर्य हुआ वह कुतिया और बैल उसके माता-पिता ही थे जो पिछले जन्म के पाप के कारण इस जन्म में कुतिया और बैल बन गए थ तब वह ब्राह्मन मन ही मन सोचने लगा, ये दोनों तो साक्षात मेरे माता पिता ही है, जो मेरे घर पर पशु बन कर आये हैं। किस कारण से इन दोनों को प्राणियों का शरीर प्राप्थ हुआ? अब के उद्धार के लिए मैं क्या करूं इस प्रकार विचार करते हुए उस ब्राह्मन को रात भर नींद नहीं आई और वह रात भर भगवान का स्मरण करते हुए सोच विचार करने लगा। उसने सोचा मेरे माता पिता की मुक्ती का उपाय केवल मुनिवशिष्ट जी ही बता सकते हैं। इसलिए सुबह होते ही देव शर्मा स्नान आधी कार्य संपन करके मुनिवशिष्ट जी के आश्रम पर पहुँच गया। आश्रम पर आते ही मुनि वशिष्ट जी ने देव शर्मा का स्वागत किया वशिष्ट जी कहने लगे है ब्राहमन श्रिष्ट आज किस कारण से आपका हमारे आश्रम में आगमन हुआ है आप दुखी दिखाई पड़ते हो आपके दुख का क्या कारण है बताओ देव शर्मा कहता है हे मुनिवर आपको प्रणाम है आपके दर्शन से आज मेरा जन्म सफल हुआ है हे मुनिश्वर आज में आपके पास एक शंका लेकर आया हूं कृप्या आप ही मुझे इस दुख से बाहर निकाल सकते हैं मैं अत्यंत दुखी और दुर्बल हो गया हो वसिष्ट जी कहते हैं हे ब्राहमन दुख ना करो तुम्हारी जो भी शंका हो निसंकोच होकर पूछो मैं अवश्य तुम्हारी शंका का समाधान करूँगा फिर देव शर्मा कहता है हे मुनिवर कल मैंने अपने घर पर भगवान विश्णु का पूजन किया तथा अनेक ब्राहमनों को और भूखे लोगों को भोजन कराया विधिपूर्वक भगवान का पूजन किया फिर मेरे द्वार पर एक कुतिया और एक बैल आ गया दोनों मे पेरे घर के सामने खड़े होकर बात कर रहे थे सबसे पहले कुतिया उस बैल से इस पर कार से कहने लगी है स्वामी आज जो घटना घटी उसे सुनिये हमारे पुत्र के घर में ब्राहमनों के भोजन के लिए जो दूध रखा था एक साम्प ने उस दूध के बरतन में अपना विश उगल दिया था जिसे देख कर मुझे बड़ी चिंता होने लगी उसी दूध से भोजन बनने वाला था अगर सभी लोग उस दूध को खा लेते तो उनकी मृत्यू हो जाती इसी ये मैंने उस बरतन में से सारा सारा दूध पी लिया जब बहु की दृष्टी मुझ पर पड़ी तो उसने मुझे खूब पीटा जिससे मेरा अंगभंग हो गया मुझे बहुत पीडा हो रही है इसी कारण से में लड़खडाते हुए चल रही हो मुझे यह पीडा सहन नहीं हो रही है कुतिया की बात सुनकर वह बैल बहुत दुखी हुआ और वह खुद का वृतांत सुनाने लगा है प्रिय अब मैं तुम्हें मेरे दुख का कारण सुनाता हूँ मैं पूर्व जन्द में इस ब्राहमन का पिता था आज इस ब्राहमन ने सभी लोगों को भोजन कराया किन्तु इसने मेरे सामने घास तक नहीं डाली और नाहीं मुझे जल पिलाया इसी कारण से मैं बहुत डुखी हो गया हो फिर देव शर्मा कहने लगा इस प्रकार से अपने माता पिता को कुतिया और बैल के रूप में ऐसा बोलते हुए देखकर मुझे बड़ा दुख हो रहा है मुझे रात भर नींद नहीं आ रही है, हर क्षण मुझे चिंता सता रही है, मैंने कभी कोई पाप नहीं किया है, हमेशा धर्म के कार्य किये हैं फिर भी मेरे माता पिता को ऐसे कश्ट जेलने पड़ रहे हैं, इसी कारण से आज मैं आपके पास आया हो कृप्या आप अपनी योगशक्ती से पता करके मुझे बताईए किस कारण से मेरे माता पिता की ऐसी दुर्धशा हुई है और उनकी मुक्ती के लिए मुझे कौन सा कम करना चाहिए, फिर गुरु वसिष्ठ ध्यान लगाते हैं और उस ब्राहमन के माता पर ताकि पूर्व जन्म के कर्मों को देखते हैं और देव शर्मा से कहने लगते हैं हे ब्राहमन तुम्हारे माता पिता ने पिछले जन्म में घोर पाप किया है, उसी पाप के कारण आज उनकी ऐसी दुर्धशा हुई है देव शर्मा कहता है हे गुरुदेव किस पाप के कारण मेरे माता पिता की दुर्धशा हुई है कृप्या विस्तार से बताईए मैं जानना चाहता हो फिर रिशी वसिष्ट कहते हैं ब्राहमन देवता तुम ध्यान से सुनो ये बैल जो तुम्हारे पिता है यह पिछले जन्म में कुंडी नगर के शृष्ट ब्राहमन रहे हैं इन्होंने एक दिन एकादशी का वरत करके भोजन किया था एकादशी के वरत के दिन इसने दान धर्म भी नहीं किया इसने द्वार पर आई गायों को कभी भोजन नहीं खिलाया इसने अपने पित्रों का श्राध भी विधिपूर्वक नहीं किया तुम्हारे पिता ने पिछले जन्म में मासिक धर्म के दौरान ही तुम्हारी माता के साथ संबंध बनाया था और इसी पाप के कारण इसे इस जन्म में बैल का रूप प्राप्थ हुआ है अब तुम्हारी माता के बारे में सुनो तुम्हारी माता ने रजस्वला होते हुए भी भोजन बनाया मासिक धर्म के दौरान ही इसने भगवान की पूजा की तुलसी को जल चढ़ाया रजस्वला होते हुए भी इसने भगवान को भोग लगाया इसी कारण से इसे महापाप लगा है मासिक धर्म के दौरान स्त्री तीन दिनों के लिए अपवित्र हो जाती है मासिक धर्म के दौरान स्त्री को पूजा पाठ नहीं करना चाहिए स्त्री को इन तीन दिनों में अपने बाल भी नहीं धोने चाहिए इससे पती की आयुकम होती है मासिक धर्म के दौरान पेड पौधों को स्पर्श न करे रजस्वलास्त्री के साथ संबंध भी नहीं बनाना चाहिए जो पुरुष रजस्वला के साथ संबंध बनाता है उसे ब्रहमहत्या का पाप लगता है जो रजस्वला के वस्त्रों को स्पर्श करता है, उसे भी पाप लगता है, रजस्वलास्त्री के शरीर में तीन दिनों तक ब्रहमहत्या का पाप निवास करता है, और चौथे दिन ही वह स्नान करके पवित्र हो जाती है, चौथे दिन स्नान करने के पश्चात. साथ रजस्वलास्त्री को अपने पती का मुख देखना चाहिए अन्य किसी पुरुष का मुख नहीं देखना चाहिए यदी पती समीत ना हो तो सूर्य देव के दर्शन करने चाहिए गुरु वशिष्ट कहते हैं हे ब्राहमन इसी पाप के कारण तुम्हारे पिता को बैल और तुम्हारी माता को कुतिया का जन्म प्राप्थ हुआ है देव शर्मा कहता है हे मुनीश्वर अब आप मुझे मेरे माता पिता की मुक्ती के लिए उपाय बताईए वसिष्ट जी कहते हैं हे ब्राहमन तुम किसी भी अमावस्या के दिन अपने माता पिता की मुक्ती के ये भगवान से प्रार्थना करो, फिर ब्राह्मन वहीं करता है, और फिर उसके माता पिता को समस्थ पापों से मुक्ती मिलती है, भगवान विश्नु माता लक्षमी से कहते हैं, ये देवी मैंने तुम्हें रजस्वला स्त्री को कौन से कार्य नहीं करने चाहिए इस विशन म होने के कारण उनका स्वभाव उग्रथा और वे हमेशा ही युद्ध करने के लिए तक पर रहते थे, फिर एक दिन सभी दानव वृत्रासुर के साथ मिलकर स्वर्ग लोग पर चढ़ाई करने लगे, उन असुरों के पास भयंकर शक्तिशाली अस्त्र थे, जिसका देवता स सामना न कर सके और भाग कर ब्रह्मदेव के पास चले गए, फिर ब्रहमदेव ने उन्हें असुरों को परास्त करने का उपाय बताते हुए कहा है, इंद्र तुम इसी क्षन महर्शी दधीची के पास जाओ वे उनके शरीर की हड़ियों से तुम्हें अस्त्र शस्त्र प्रदान करेंगे उनहीं अस्त्रों का प्रयोग करके तुम व्रित्रासुर का वध कर सकोगे। फिर सभी देवता महर्शी दधीची के आश्रम पर जाते हैं और उन्हें प्रार्थना करके अस्त्र प्रदान करने की विन्ती करते हैं। फिर संसार के कल्यान के लिए महर्शी दधीची अपने शरीर की हड्डियों से अस्त्र शस्त्र निर्मान करते हैं, उन्हीं में से एक वजर नाम का अस्त्र होता है, जिसे देवराज इंद्रधारन कर लेते हैं, फिर सभी देवतागन वृत्रासुर के साथ युद्ध करने के निकल जाते हैं, देवताओं और दानवों के बीच भीशन युद्ध होता है, सभी देवतागन आकाश में दानवों से युद्ध के लिए एकत्रित हो जाते हैं और प्रहार करने लगते हैं, अगनि देव अगनी के प्रहार से दैत्यों को डग्ध करने लगते हैं, अगनी क दिनों तक इस प्रकार से दैतियों और देवताओं के बीच में भीशन युध चलने लगता है, फिर देवराज इंद्र और वृत्रासुर आमने सामने आ जाते हैं, दोनों के बीच भीशन युध होता है, और फिर देवराज इंद्र अपने वजर का प्रहार करके प्रवेश कर लेती है जिससे इंद्र को ब्रहमहत्या का पाप लगता है देवराज इंद्र ब्रहमदेव के पास जाते हैं और उनसे ब्रहमहत्या से छुटकारा दिलाने के लिए कहते हैं फिर ब्रहमदेव उस ब्रहमहत्या को इंद्र के शरीर से निकलने की आजया देते हैं और वह ब्रहमहत्या इंद्र के शरीर से बाहर निकलकर ब्रहमदेव से कहने लगती है परम्पिता अभी तक में वृत्रासुर के शरीर में निवास कर रही थी, क्योंकि उसने अनेक ब्रहमहत्या हत्याएं की थी, जब इंद्र ने उसकी हत्या की, तो मैं इंद्र के शरीर में वास करने लगी, अब आप ही मुझे कोई उचित स्थान दीजिये जहां पर में रह फिर ब्रहमदेव कहते हैं कि ब्रहमहत्या मैं तुम्हें उचित स्थान देता हो। प्रवेश रोगी फिर तीसरा एक चौथाई भाई पेड पौधों और व्रिक्षों के भीतर रहेगा जो भी मनुष्य अकारण ही व्रिक्षों को काटेगा उसे भी ब्रहमहत्या का पाप लगेगा। फिर ब्रहमदेव ने अपसराओं को बुलाया और कहा है अपसराओं इस ब्रहमहत्या का एक चौथाई भाग तुम ग्रहेण करो। अपसराओं कहने लगी है प्रभु आपकी आध्या से हम इसे ग्रहेण करने के लिए तयार है किन्तु हमें भी इससे मुक्ती का कोई उपाए बताएए। फिर ब्रहम देव कहने लगे है अपसराओं जो भी पुरुष रजस्वला स्त्री के साथ संबंध करेगा उसके अंदर यह ब्रहमहत्या प्रवेश कर जाएगी इस प्रकार से ब्रहमहत्या के चार भाग हुए एक अगनी में दूसरा जल में तीसरा व्रिक्षो में और अग्य के कारण स्त्रियों को मासिक धर्म आता है जो भी पुरुष मासिक धर्म के दौरान स्त्रियों को स्पर्श करता है अध्वा उनके साथ संबंध बनाता है उसे ब्रहमहत्या का पाप लगता है भगवान विश्नु कहते हैं देवी इस प्रकार से मैंने आपको स्त्री के रजस्वला होने के पीछे की कथा और रजस्वला स्त्री को कौन से कार्य नहीं करने चाहिए आधी के विशय में बता दिया है मा लक्षमी कहती है प्रभु आज आपने मुझे बहुत ही महत्वपूर्ण ज्यान दिया है मैं भी आपको वचन देती हूँ जो भी स्त्री मासिक धर्म के दौरान पूजा पाठ करेगी पती के साथ संबंध रखेगी उसके घर में में प्रवेश नहीं करूंगी तो दोस्तों इस प्रकार से मासिक धर्म के दौरान स्त्रीयों को यह कार्य नहीं करने चाहिए आपको यह तथा कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें कमेंट में जैश्री हरी विश्नु अवश्य लिखें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें